महादेव का देवघर तो इसलिए सावन में है देवघर का खास महत्व जहाँ सामानी शिवलिंग होता है वहाँ एक कूस्त का शेत्र शिवशेत्र कहा जाता है उसी तरह जहाँ जियोत्र लिंग हो वहाँ बारक कूस्त का शेत्र सिर्व शेत्र कहलाता है यही नहीं विल्लव रिक्ष के आसपास का शेत्र भी सिर्व शेत्र कहलाता है वहाँ भगवान शिव निरंतर विराजित रहते हैं और अपने भक्तों को आशिरवात देते हैं परम कल्यानकाडी कामनालिंग है जिसके दर्शन मात्र से भक्तों की जन्म जन्मांतर की पाप जलकर नस्ट हो जाते हैं। इसके दर्शन पूजन से परम शान्ती मिलती है। उन सरवेश्वर स्रिप के नगर देवघर में रहना कौन नहीं चाहेगा। जब बड़े पुनिक उदित होते हैं तो वेक्ती देवघर में रहने का सुयोग प्राप्ट करता है। जो व्यक्ति यहां रहकर भगवान शिवगा भजन पूजन करता है या फिर यहां आकर भगवान बैदनात की अराधना करता है वस साक्षात शिव स्वरूप हो जाता है उससे बड़ा भागे साली इस धर्ती पर और कोई नहीं है ऐसा भारती धर्म शास्त्रों और पुरानों का मत है देवघर में ही रहकर भगवान शिव में आस्था रखने वाले उनका पंचो पचार या शोड़ शोड़ पाच्चार पूजन करने वालों के हर मनुरत भगवान शिव की क्रिपा से शिग्र पूरे हो जाते हैं जो देवघर में रहकर भगती करते हैं उन पर शिव जी ही नहीं 33 कोटी देवता भी प्रसन्य होते हैं इसे अखंड ब्रम्भान नायक भगवान शिव का ही अनुक्रह कहा जाएगा कि देवघर में रहकर अपने भगतों का कल्यान कर रहे हैं काशी के बारे में मानिता है कि काशी दर्शना मुक्ती है क्या बात देवघर पर कुछ इस तरह लागू होती है देवघर दर्शना कामना पूर्ती ऐसी मानिता है कि देवघर में रहकर भगवान शिव की आराधना करने वालों को दुख छू भी नहीं पाते भगवान शिव की स्वास से उत्पन सनी पात शिव भगतों को नहीं सताते यही नहीं शिव भगतों को शनी से भी कोई कस्ट नहीं होता देवघर के राजा है भगवान जगनात और पूरा देवघर उनकी प्रजा भगवान वैदनात अपनी पूरी प्रचा को निर्भै कर देते हैं उनके आत्मिस्वास को बढ़ा देते हैं जिससे कि वे बड़ी से बड़ी मुश्किलों का आसानी से सामना कर पाते हैं जो लोग संतों के बाने में इस दिवे जोतरलिंग की उपासना करते हैं उस पर शद्धा सिक जल चढ़ाते हैं भगवान सिफ उनके सिर पर अपना वरध हस्त रख देते हैं और फिर उसे किसी बात का भै नहीं दह जाता शिवाले बनवाना तो और भी पुन्नी की काम है शिवलिंग की अस्थापना मात्र से हर सुखों की प्राप्ती होती है अपुनकारे भी पूर्ण हो जाते हैं शिव पर कलश चढ़ाने से भी कुछ इस तरह का पुन्नी मिलता है यही नहीं मंदिर में ध्वजा की अस्थापना करने वाले को अक्षे सुक की प्राप्ती होती है ध्वजा में जितने पर्व होते हैं उतने कल्प तक ध्वजा की अस्थापना करने वाला कैलाश पर्वत पर भगवान शिब की साथ निवास करता है हवा की जोकों से जितनी बार धजा हिलती है उतने वर्षों तक धजा लगाने वाले ही को शिब लोग में रहने का अवसर मिरता है शिब शब्द के उच्चारन से ही जीव की सभी पाप नस्थ हो जाते हैं फिर बाबा बैदनात की सामने तो इस शब्द की कहने के अपने चमतकारी परणाम होते हैं भगवान शिव अपने भगतों को यहां अनपायनी भगती प्रदान करते हैं ऐसा सुख देते हैं जिसे पाने के बाद कुछ भी शेष्ट नहीं रह जाता शिव जी, अनादी, अप्रमय और महान है उनसे रखने वाला कभी सुखी नहीं रह सकता शिव द्रोही दक्ष को समझाते हुए यही बात भगवान विश्णू ने कही थी कि शिव से द्रोब करने वाले का कोई कल्यान नहीं होता शिव की घृपा की बिना चाहि कोई कितना ही अधिक प्रयत्म जो ना कर ले उसे कोई फल नहीं मिलता जहां शिव पूजन नहीं होता वहां यग्गादी, कारे भी निश्पल ही रहते हैं